नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग? I hope कि आप लोग जो है बहुत ही अच्छे होंगे। दोस्तों, आज के इस वेब डिजाइनिंग के कोर्स के अंदर जो आज का वीडियो है, इसमें हम देखेंगे HTML forms जो हैं वो किस तरह से बनाए जाते हैं, उसके अंदर जितनी भी फील्ड टाइप हैं वो किस तरह से डिफाइन करी जाती हैं। सो दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले, जो प्रैक्टिकल करने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट करूंगा कि जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही साथ बेल का आइकन दबा लें ताकि आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन मिल पाए। अब बिना टाइम वेस्ट किए चलते हैं हमारे कंप्यूटर स्क्रीन पे और वहीं चल के देखते हैं कि HTML form जो है किस तरह से डिफाइन किए जाते हैं, किस तरह से क्रिएट किए जाते हैं और इनके अंदर जो फील्ड है वो किस तरह से अलग-अलग टाइप में डिफाइन करी जाती हैं। सो दोस्तों, चलिए बिना टाइम वेस्ट किए चलते हैं लैपटॉप स्क्रीन पर, वहीं चल के इसको देखते हैं।
सो दोस्तों, हम आगे कंप्यूटर स्क्रीन पे और आप देख सकते हैं कि ये जो है हमारा वही पेज है जो कि इंडेक्स डॉट HTML जिस पे हमने पिछले वीडियो तक काम किया था। तो मैं ये आपको रिफ्रेश करके दिखाता हूँ, ये है हमारा पेज। तो अभी ये इमेज की हमें जो है हमने पिछले वीडियो में देख लिया, आज हम फॉर्म्स के बारे में बात करने वाले हैं। तो ये इमेज जो है यहाँ से मैं रिमूव कर देता हूँ। ये जो हमारा एक ये बना हुआ है apple one, apple two, apple three जो लिस्ट बनी हुई है इसको हम रहने देते हैं। ठीक है, यहाँ पे रिफ्रेश करके दिखा देता हूँ कि ये आपका हमारा जो इमेज है वो हट चुका है। तो यहाँ पे हम एक क्या करेंगे, ए टैग लगाएंगे, एंकर टैग जिसको बोलते हैं। तो हम यहाँ पे एंकर टैग लगाते हैं और एंकर टैग लगाने के बाद यहाँ पे हम इसको लिख देते हैं रजिस्टर। ठीक है, ये रजिस्टर का कर दिया हमने। अब इसके अंदर जो है हम क्या करेंगे, एक बार रिफ्रेश करते हैं तो ये रजिस्टर यहाँ पे लिख के आ गया है। तो अभी इस रजिस्टर पे हमें क्या करना है, एक पेज और HTML का बनाना है। जैसे कि ये मेरा ये HTML का पेज है जिसको हमने यहाँ पे बनाना है। तो हमें क्या करना पड़ेगा, पहले इसको सेव कर लेते हैं, सेव, सेव एज कर लेते हैं HTML में। तो ये HTML के हिसाब से इसको सेव कर लिया है। ठीक है, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं अभी तक ये HTML वाला जो पेज है वो बिल्कुल ब्लैंक है। तो अभी ये जो लोकेशन है वो इसकी लोकेशन हमारी सेम है। तो हम क्या करेंगे, इंडेक्स के अंदर इसकी पहले लोकेशन दे लेते हैं जिसका हम नाम देते हैं रजिस्टर डॉट HTML। ठीक है, ये हम करके सेव कर लेते हैं। और यहाँ पे जो हमारा एक बार रिफ्रेश करते हैं और यहाँ पे रजिस्टर पे अगर क्लिक करेंगे तो हमारा रजिस्टर डॉट HTML पे यहाँ पे जा रहा है, क्योंकि अभी रजिस्टर डॉट HTML जो है पूरा ब्लैंक है और उसको अभी हम डिज़ाइन करेंगे। तो डिज़ाइन करने के लिए सबसे पहले हम यहाँ पे HTML लिख के टैब का बटन दबाएंगे और ताकि हमारा जो एक थंब रूल HTML का है वो हमारे पास कोडिंग यहाँ पे आ जाएगी। तो यहाँ पे हम जो है इसका टाइटल डाल देते हैं रजिस्टर। ठीक है, और यहाँ पे बॉडी टैग के अंदर जो है हम पूरा आज ये जो फॉर्म है वो डिज़ाइन करेंगे। सबसे पहले हमें जो है फॉर्म को जो है करना पड़ेगा ओपनिंग एंड क्लोजिंग। तो ये हो गया। अब इसके बाद हमें यहाँ पे फील्ड्स डिफाइन करनी है। ठीक है, अभी यहाँ पे हमने फॉर्म डिफाइन कर दिया। अगर सेव करने के बाद अगर मैं रिफ्रेश करता हूँ तो यहाँ पे कुछ भी नहीं आ रहा है, क्योंकि हमने अभी तक कोई भी जो यहाँ पे फील्ड डिफाइन नहीं करी है। तो चलिए हम डिफाइन करना स्टार्ट करते हैं। पहले लिख लेते हैं फर्स्ट नेम, फर्स्ट नेम लिखने के बाद हम यहाँ पे एक नई फील्ड डालेंगे इनपुट टाइप की, ठीक है, इनपुट। अब यहाँ पे टाइप रहेगा और नेम रहेगा, तो नेम जो है वो मैं बाद में बताऊंगा कि क्यों यूज होता है, अभी इसको हटा देते हैं। और यहाँ पे टाइप के अंदर हम लिख देते हैं टेक्स्ट, सॉरी टेक्स्ट। तो ये हमने कर दिया। अब इसको सेव कर देते हैं, एक बार रिफ्रेश करके देखते हैं तो आप देख सकते हैं कि हमारा फर्स्ट नेम और यहाँ पे उसके सामने हमारी इनपुट फील्ड जो है वो आ चुकी है। इसके अंदर हम कुछ लिखेंगे तो लिख सकेंगे, ठीक है। ऐसे आपने बहुत सारे फॉर्म्स वगैरह ऑनलाइन देखे होंगे, वही फॉर्म जो है आज हम यहाँ पे डिजाइन कर रहे हैं। इसके बाद हम डालेंगे यहाँ पे लास्ट नेम। लास्ट नेम डालने के बाद हम वापस से यहाँ पे इनपुट फील्ड लेंगे और यहाँ पे नेम जो है वो मैं अभी भी हटा देता हूँ क्योंकि इसका बाद में हम काम यूज़ करेंगे। इसको भी हम जो है टेक्स्ट डिफाइन कर देते हैं। रिफ्रेश करते हैं, सेव करके आप देख सकते हैं ये एक ही लाइन के अंदर जो है आगे से आगे बढ़ाता जा रहा है। तो हमें क्या करना है कि ये आगे ना आगे ना जाए, तो ये नीचे लाइन में आता रहे। तो उसके लिए हमारा जो पिछले वीडियो में हमने बी आर टैग, ब्रेक टैग जो देखा उसका इस्तेमाल करेंगे। तो ये हम यहाँ पे लगाते रहेंगे, ठीक है। इसके बाद जो है हमें यहाँ पे ईमेल आईडी, क्योंकि रजिस्टर करने के लिए ईमेल आईडी की भी ज़रूरत होती है, तो ईमेल आईडी का भी हम जो है यहाँ पे सॉरी ये इनपुट लगा देते हैं। यहाँ पे भी हम नेम हटा देते हैं, इसका बाद में ही बता पाऊंगा मैं आपको। अब यहाँ पे हम जो है इसको टेक्स्ट लिख देते हैं और यहाँ पे टेक्स्ट लिखने के बाद एक बार पेज को रिफ्रेश करते हैं तो आप देख सकते हैं यहाँ पे जो है तीन लाइनें हमारी बन चुकी हैं और तीनों के अंदर हम जो है यहाँ पे लिख रहे हैं। अभी क्या करते हैं, इसको हम जो है सबसे पहले एक बटन ले लेते हैं, तो जो कि एक सबमिट बटन होगा। तो सबमिट बटन को बनाने के लिए हमें यहाँ पे लिखना है इनपुट और टाइप में हमें लिखना है यहाँ पे सबमिट। इसको सेव करते हैं, रिफ्रेश करते हैं तो जैसे कि आप देख सकते हैं सबमिट बटन तो आ गया, लेकिन ये इसके सामने आया, हमें यहाँ पे नीचे साइड में चाहिए। तो हम यहाँ पे ब्रेक टैग जो है, जो बी आर टैग जो है उसको लगा के इसको रिफ्रेश करते हैं तो ये नीचे आ गया। अभी यहाँ पे जो है हम जैसे नाम लिख रहे हैं, यहाँ पे लास्ट नेम डाल दिया हमने, ईमेल में कुछ भी डाल दिया और इसको अगर सबमिट करते हैं तो सबमिट हो जाएगा, ठीक है। लेकिन अगर हम डायरेक्टली यहाँ पे कुछ भी कर रहे हैं तो यहाँ पे कोई एरर मैसेज नहीं दे रहा है। जैसे कि अभी ईमेल आईडी और फर्स्ट नेम तो हमें जो है मैंडेट करना है, यानी कि उसको हमें रिक्वायर्ड चाहिए, उसके अंदर बिना अगर ब्लैंक कोई सबमिट करे तो वो सबमिट नहीं होना चाहिए। उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, ये जो हमारा फर्स्ट नेम हमें इंपॉर्टेंट है उसको चाहिए चाहिए तो हमें यहाँ पे एक सिर्फ रिक्वायर्ड वर्ड जो है उसको लिख देना है और रिक्वायर्ड वर्ड लिखने के बाद हम इसको छोड़ देते हैं। तो अभी इसको एक बार रिफ्रेश करते हैं और यहाँ पे अगर हम सबमिट बटन पे क्लिक करते हैं तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे जो है ऑटोमेटिकली एक आ गया please fill out this field.
ठीक है, तो ये एरर मैसेज आ गया है कि please fill out this field. तो ये एक हो गया। अब अगर हम इसके अंदर फील्ड कर देते हैं कुछ भी तो वापस ये आगे जो है हमें करने दे रहा है। अब सेम चीज़ जो है हमने यहाँ पे कर दी। ईमेल आईडी में भी हम कुछ भी कर रहे हैं तो ये एरर नहीं दे रहा है, जबकि हमने एट द रेट नहीं लगाया है। ठीक है, एट द रेट नहीं लगाया तो फिर भी ये इसको एक्सेप्ट कर रहा है। तो हम चाहते हैं कि यहाँ पे ईमेल का अगर गलत हो तो वो जो है ना एक्सेप्ट करे, तो हमें क्या करना है, यहाँ पे टाइप जो लिखा है, टाइप में हमने टेक्स्ट की जगह पे कर देना है ईमेल। ईमेल कर देंगे तो यहाँ पे अगर सेव करके अब जो है रिफ्रेश करते हैं और यहाँ पे जो है हम कुछ भी एंटर करके उसको सेव करते हैं तो आप देख सकते हैं ईमेल के ऊपर उसने एरर दे दिया, please include an at the rate in this email field. ठीक है, तो यहाँ पे जो है हमने क्या करना है, एट द रेट लगा के अगर हम कुछ भी लिख देते हैं उसके बाद ये ज़रूर उसको एक्सेप्ट कर लेता है। ठीक है, ये तो हो गया एक सिंपल सा फॉर्म। अभी ईमेल के बाद हमें डेफिनेटली रजिस्टर करना है, तो हम जो है पासवर्ड भी हमें चाहिए है, तो पासवर्ड फील्ड बना लेते हैं यहाँ पे एक। तो यहाँ पे लिख देते हैं पासवर्ड। पासवर्ड के आगे हम लगाएंगे इनपुट, ठीक है, इनपुट, और यहाँ पे नेम यहाँ पर भी मैं हटाता हूँ, इसको हम आगे फ्यूचर में देखेंगे। और यहाँ पे टाइप के अंदर हमने टेक्स्ट लिखा था ऊपर साइड पे, और यहाँ पे हम जो है अगर टेक्स्ट लिखते हैं तो क्या होगा, चलिए सेव करके इसको देख लेते हैं एक बार। तो आप देखेंगे कि यहाँ पे अगर हम लिख रहे हैं पासवर्ड में तो ये विजिबल है, तो हम चाहते हैं कि ये विजिबल ना रहे, तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे पहले तो ये जो टेक्स्ट लिखा है टेक्स्ट की जगह पे हम यहाँ पे कर देंगे पासवर्ड, तो ये जो है पासवर्ड फील्ड में कन्वर्ट हो जाएगा। रिफ्रेश करते हैं, अब अगर हम पासवर्ड डालते हैं तो आप देख सकते हैं यहाँ पे पासवर्ड विजिबल नहीं है, सिर्फ जितने कैरेक्टर हम टाइप कर रहे हैं उतने कैरेक्टर ही यहाँ पे जो है पूरे डॉट डॉट जो है बनते जा रहे हैं। अब इसकी अगर हमें लेंथ डिफाइन करनी है तो हम यहाँ पे एम आई एन मिन लिख के यहाँ पे जो है इसको आगे कोड के अंदर डाल सकते हैं पाँच छः जो भी हमें चाहिए, तो उतने ही कैरेक्टर मिनिमम वो जो है एक्सेप्ट करेगा। ठीक है, अब ये हो गया हमारा इतना। तो इसके बाद हमें पासवर्ड भी हो गया। अब सपोज कर लो कि यहाँ पे हमें डेट ऑफ बर्थ भी चाहिए है, तो हमें क्या करना है, डेट ऑफ बर्थ के लिए चलिए चलते हैं, यहाँ पे लिख देते हैं बर्थ डेट। ठीक है, बर्थ डेट, और यहाँ पे जो है हम यहाँ पे इनपुट टाइप लेते हैं, इनपुट टाइप, और यहाँ पे हमें बर्थ डेट टाइप में करना है, जो टाइप है उसके अंदर हमें डेट लिख देना है। डेट लिख के सेव कर देना है। यहाँ पे हम बी आर टैग लगा देते हैं। तो इसको सेव करके अगर रिफ्रेश करते हैं तो आप देख सकते हैं यहाँ पे जो है हमारा कैलेंडर जो है वो आ चुका है। बहुत ही आसानी से ये सारी चीज़ें हो जाती हैं। आपको जो भी ईयर चाहिए है, जैसा चाहिए है वैसा आप यहाँ से इसको ऊपर नीचे करके जैसा भी है वो सारी चीज़ कैलेंडर वगैरह आप सारे यहाँ से ले सकते हैं। जो भी डेट आपको पिकअप करनी है वो आप पिकअप करवा सकते हैं। तो कितने आसानी से हमने जो है डेट, बर्थ डेट है उसका फील्ड भी हमने इंक्लूड कर दिया। अब इसके बाद भी और भी बहुत सारी चीज़ें होती हैं, जैसे कि अभी जेंडर, ठीक है, जेंडर ले लेते हैं। अब जेंडर में हमें जो है यहाँ पे मेल और फीमेल सेलेक्ट करवाना है, तो हमें रेडियो बटन का इस्तेमाल करना है। और रेडियो बटन के लिए हम एक काम करते हैं, यहाँ पे जेंडर को थोड़ा सा नीचे साइड पे यहाँ पे डालेंगे, तो यहाँ पे इनपुट फील्ड डालते हैं और इनपुट फील्ड के अंदर जो है हम यहाँ पे और टाइप में हम लिख देते हैं रेडियो, ठीक है, ये रेडियो हमने लिख दिया और इसको बंद कर देते हैं, सॉरी ये हमने बंद कर दिया। तो ये हमारा रेडियो आ गया है और इसके सामने लिख देते हैं मेल। और अभी देख लेते हैं कि ये बराबर दिख रहा है कि नहीं। तो ये देख सकते हैं आप, यहाँ पे मेल आ रहा है, उसके सामने रेडियो बटन भी बन गया है। इसी तरह हम जो है यहाँ पे बी आर टैग लगाते हैं और इनपुट टाइप जो है यहाँ पे वापस से रेडियो लिखते हैं, ठीक है। रेडियो लिखने के बाद हम यहाँ से क्या करेंगे, इसके सामने लिख देते हैं फीमेल लिख दिया, इसके सामने भी बी आर टैग लगा देते हैं। वापस से यहाँ पे इनपुट और टाइप लिखते हैं और टाइप के आगे हम जो है यहाँ पे लिख देते हैं रेडियो, रेडियो और इसको बंद कर देते हैं और यहाँ पे लिख देते हैं अदर और इसको भी बी आर कर देते हैं। तो ये हमारा हो गया है। अब इसको एक बार री सेव करके रिफ्रेश करते हैं। सॉरी, यहाँ पे इनपुट टाइप में गलत चला गया, मेल फीमेल अदर में हमने क्या गलती करी, ओके यहाँ पे आप देख सकते हैं कि हमने जो है रेडियो यहाँ पे आर ई लगा दिया, इसलिए उसने जो है फील्ड टाइप जो है गलत ले ली, तो हमने सही कर देते हैं और इसको रिफ्रेश करते हैं। आप देख सकते हैं तीन रेडियो बटन आ गए। अब यहाँ पे अगर मैं सेलेक्ट करता हूँ तो ऐसा होना चाहिए कि ये तीनों में से एक सेलेक्ट होना चाहिए यहाँ पे, लेकिन हम तीनों ही सेलेक्ट हो पा रहे हैं और अगर उसको डीसेलेक्ट करने की कोशिश कर रहे हैं तो डीसेलेक्ट भी नहीं हो रहा है। तो यहाँ पे हमें क्या करना है, इसमें यहाँ पे एक नेम टाइप डिफाइन करना है और इसके अंदर हमें लिख देना है जेंडर। अब ये जो जेंडर है ये तीनों के अंदर कॉमन होना चाहिए, ये वाली जो लिखा है हमने। तो हम क्या करेंगे, इनको आपस में ये कॉमन कर देने से ये तीनों आपस में लिंक हो जाएंगे, क्योंकि अभी हमने ये इनको लिंक नहीं किया था तो इसलिए ये जो है सारे के सारे अलग-अलग सेलेक्ट भी हो रहे थे। अब हमने ये कर दिया, इसको सेव कर लेते हैं और एक बार इसको रिफ्रेश करते हैं। अब अगर जो भी हम सिलेक्शन करेंगे, आप देख सकते हैं अगर मैं मेल पे क्लिक कर रहा हूँ तो फीमेल जो है वो सिलेक्शन हट रहा है और फीमेल पे कर रहे हैं तो मेल का सिलेक्शन कर रहा है, अदर पे तो ये दोनों अनसेलेक्ट होते जा रहे हैं। तो इनके अंदर हमें हमने एक रिलेशन बना दिया है। तो इसके बाद और भी बहुत सारे होते हैं। अभी हम जैसे कि ले लेते हैं सबसे फॉर एग्जांपल उनसे कार्स के बारे में पूछना है कि आपके पास कौन-कौन सी कार्स हैं, तो कार्स लिख देते हैं और यहाँ पे हम जो है एक बी आर टैग लगा देते हैं वापस से, सॉरी इसको थोड़ा यहाँ पे लगाएंगे और यहाँ पे हम इनपुट टाइप में लगा देते हैं चेक बॉक्स, क्योंकि कार मल्टीपल भी ऑप्शन हो सकता है, तो हम यहाँ पे इनपुट टाइप में यहाँ पे चेक बॉक्स लिख देते हैं, ठीक है, चेक बॉक्स। तो ये हमारा नेम जो है इसको भी हटा देते हैं, चेक बॉक्स हो गया। अब यहाँ पे हम क्या करेंगे, लिख देते हैं अल्टो, ये अल्टो हो गया। अब इसके बाद बी आर टैग लगा देते हैं। अब वापस से इनपुट, इनपुट टाइप में वापस से हम क्या करेंगे, चेक बॉक्स लिख देंगे और यहाँ पे हम दे देते हैं से फॉर एग्जांपल सेल और बी आर टैग लगा देते हैं। और वापस से इनपुट टाइप और यहाँ पे चेक बॉक्स और यहाँ पे हम लिख देते हैं वेंटो। तो इतना ही लिखते हैं अभी, इसके आगे बाकी आप लोग खुद ही समझदार हैं कि कितना आपको लेके जाना है वो आप ले जा सकते हैं। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे अल्टो, सेल और वेंटो ये तीनों चीज़ें लिख के आ गई हैं। अब क्योंकि एक पर्सन के पास दो चीज़ें भी हो सकती हैं तो वो क्या कर सकता है, इसको दो को सेलेक्ट कर सकता है, ठीक है। तो ये दोनों का सिलेक्शन भी हो चुका है। तो अभी इसके बाद एक और टाइप का होता है जिसको हम कहते हैं ड्रॉप डाउन बॉक्स कहते हैं। तो उसको किस तरह से बनाया जाता है, अब सिटी, अब उसके लिए हमें ले लेते हैं सिटी कि कौन सी सिटी से आप वो इंसान जो है जो रजिस्टर कर रहा है वो बिलोंग करता है। तो उसके लिए हम जो ड्रॉप डाउन बनाएंगे उसको कहते हैं सिलेक्शन। और ये जो है ओपनिंग एंड क्लोजिंग टैग होता है, इसके अंदर हमें ऑप्शंस देने पड़ते हैं, ठीक है। इसके अंदर हमें ऑप्शन लिखना पड़ता है, ऑप्शन लिख के यहाँ पे इसको क्लोज भी करना पड़ता है। तो इसी तरह इसको हम जो है एक काम करता हूँ, इसी टैग को सेलेक्ट करके तीन चार बार पेस्ट कर देता हूँ, ठीक है, और एक बार और कर देते हैं। यहाँ पे हम जो है सिटीज़ के नाम डाल देते हैं, जैसे जयपुर, और फिर लिख देते हैं जोधपुर, फिर लिख देते हैं अजमेर, और फिर लिख देते हैं उदयपुर, ठीक है। ये चार सिटीज़ के हमने नाम लिख दिए। अब ये वैल्यू तभी सिलेक्शन होगी जब हम यहाँ पे इसके जो ऑप्शन लिखा है वहाँ पे वैल्यू शब्द का इस्तेमाल करेंगे, और यहाँ पे इसके अंदर भी वही सेम चीज़ें जो हमने बाहर लिखी हैं वो यहाँ के पे
आएंगी। तो हम यहाँ पे वैल्यू डाल देते हैं और यहाँ पे लिख देते हैं जोधपुर, और यहाँ पर भी हम जो है वैल्यू लिख देते हैं और यहाँ पे लिख देते हैं अजमेर, और यहाँ पे जो चौथा ऑप्शन है उसमें हमें उदयपुर डालना है, तो वैल्यू और उदयपुर लिख देते हैं। तो ये हो गया। सेव करते हैं।
सेव करने के बाद एक बार रिफ्रेश करते हैं। ओके सॉरी, तो यहाँ पे हमने सिलेक्शन कर दिया है, इसको सेलेक्ट करना था गलती से, सेलेक्ट।
ठीक है, यहाँ पे सेलेक्ट करना था तो ये हमारा जो है गलत हो गया, तो इसको जो है हम क्या करेंगे, सेलेक्ट कर देंगे। तो इसको कर देते हैं सेलेक्ट। तो इसको अभी सेव कर लेते हैं और सेव करने के बाद यहाँ पे ये आप देख सकते हैं कि आ गया है। अब यहाँ पे जो है हमें सारी जो सिटीज़ हमने डिफाइन करी वो यहाँ पे दिख रही हैं। अभी बी आर टैग यहाँ पे हमने नहीं डाला तो बी आर टैग डाल देते हैं ताकि वो जो सबमिट बटन है वो नीचे साइड पे आ जाए। तो ये आप नीचे साइड पे आ गया। अब इसमें से जो भी सिटी से वो बिलोंग करता है तो वो आप यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हैं। अभी जो है हम सेलेक्ट ऑप्शन का यहाँ पे एक जो ड्रॉप डाउन मेन्यू बनता है और ड्रॉप डाउन बॉक्स बनता है, इसको हम यूज़ तरह से यूज़ करेंगे। और साथ ही साथ में दोस्तों यहाँ पे ये भी बता दें, अब सपोज कर लो कि ये पूरा पेज किसी ने भर दिया है, फॉर्म जो है भर दिया है, लेकिन वो कहीं गलती हो गई तो वो सारी चीज़ उसको हटानी है, तो वो क्या करना चाहिए, यहाँ पे एक बटन होता है रीसेट का। तो रीसेट कैसे होगा, तो अभी रीसेट करने के लिए हमें यहाँ पे एक बटन टाइप डिफाइन करना है। तो हम क्या करेंगे, एक बटन टाइप डिफाइन करते हैं इनपुट टाइप में, और यहाँ पे है टाइप में हमें जो है रीसेट लिख देना है। और यहाँ पे इसको सेव करते हैं और यहाँ पे अगर हम इसको रिफ्रेश करेंगे तो आप देख सकते हैं रीसेट का बटन जो है आ गया है। अब ये काम किस तरह करता है चलिए देख लेते हैं। एट द रेट ये हो गया डॉट कॉम। तो अब इसके बाद पासवर्ड हमें जो भी डालना है, अभी तो सिर्फ ऐसे रैंडम मैं सिलेक्शन ले रहा हूँ, ठीक है। ये सारी चीज़ें हमने कर ली, यहाँ से अजमेर भी कर लिया। अब ये सारी चीज़ कुछ ना कुछ गलत हो गया, मैं पूरा रीसेट करना चाहता हूँ, तो मुझे क्या करना है, रीसेट बटन जो है दबाएंगे तो आप देख सकते हैं पूरे फॉर्म में से जितना भी हमने काम किया था वो सारा का सारा रीसेट हो गया, फॉर्म जो है री इनिशियलाइज हो चुका है। तो ये तरीका है। अब यहाँ पे ये जो है बटन में सबमिट लिख के आ रहा है, तो हमें यहाँ पे क्योंकि हम ये रजिस्टर फॉर्म बना रहे हैं तो यहाँ पे रजिस्टर लिख के आना चाहिए। तो उसके लिए क्या करना है, ये जो सबमिट बटन है यहाँ पे हमें डालनी है वैल्यू, और वैल्यू के अंदर हमने लिखना है रजिस्टर। तो रजिस्टर करके सेव करते हैं और यहाँ पे अगर हम देखें तो अभी यहाँ पे जो सबमिट लिख के आ रहा था अभी हमारे हिसाब से रजिस्टर जो है वो लिख के आने लग गया है। सो दोस्तों आई होप कि आज के इस वीडियो के लिए तो इतना ही, क्योंकि काफ़ी लंबा वीडियो होते जा रहा है। अभी अगले वीडियो में हम जो है इसका सबमिट किस तरह से करते हैं आगे और देखेंगे। इसी फॉर्म को आपको जो भी ये कोडिंग्स वगैरह अगर आपको चाहिए हैं तो लिखने की कोई ज़रूरत नहीं है, आपको मेरी वेबसाइट पे जाना है निरंकारी इन्फोटेक डॉट कॉम पे, आपको ये सारी जितनी भी कोडिंग्स हम यहाँ पे करते हैं वहाँ पे जाके वेब डिज़ाइनिंग का टैब मिलेगा, वहाँ पे आपको ये सारी कोडिंग्स भी अवेलेबल हो जाएंगी। सो दोस्तों आज के इस वीडियो के लिए तो इतना ही। आई होप कि आपको ये वीडियो लगा अच्छा लगा होगा, अगर अच्छा लगा तो लाइक करें, शेयर करें, और जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही साथ बेल का आइकन दबा लें ताकि आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिल पाए। सो दोस्तों आज के इस वीडियो के लिए इतना ही। अगला वीडियो आने तक सेफ रहें, अलर्ट रहें and be always good to others.